नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में रियल मी नाजो 50 वर्सिस एकू नियो 6 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो नाजो 50 में 6.46 इंच जबकी नियो 6 5G में 6.42 इंच की लेंथ मिलती है जोकी नाजो 50 से कम है विद की बात करें तो नाजो 50 में 2.97 इंच जबकी नियो 6 5G में 3 इंच की विद मिलती है बात करें थिकनेस की तो दोनों फोन में सेम ही 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो नाजो 50 में 194 ग्राम्स जबकी नियो 6 5G में 190 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो नाजो 50 में IPS LCD जबकी Neo65G में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है आस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो नाजो 50 में 6.6 inches जबकी Neo65G में 6.62 inches मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन नाजो 50 में 1080 by 2412 और Neo65G में 1080 by 2400 मिलता है स्क्रीन तु बोडी रेशियो नाजो 50 में 84.88 प्रतिशत जबकी Neo65G में 85.3 प्रतिशत मिलता है बात करें पीपी आई डेंसिटी की तो नाजो 50 में 400 प्रती इंच जबकी Neo65G में 398 प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते ह यह सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो नाजो 50 में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा माक्रो कैमरा और आखिर में डैप्ट कैमरा देखने को मिलता है और Neo65G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा दे 8 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानी की selfie camera की तो NAZO 50 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है और Neo 6 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 3 different features मिलते है एई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है हाड़वेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं GPU की बात करें तो, नाजो 50 में Mali G57 MC2 जबकी Neo 6 5G में Adreno 650 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, नाजो 50 में Mediatek Helio G96 और Neo 6 5G में Qualcomm Snapdragon 870 मिलता है बात करें RAM की तो, नाजो 50 में 2 वैरियन्ट देखने को मिलता है जिसमें 4 गीगाबाइट 6 गीगाबाइट की रेम मिलती है जबकी Neo 6 5G में 2 वैरियन्ट देखने को मिलता है जिसमें 8 गीगाबाइट 12 गीगाबाइट रेम मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो, नाजो 50 में 2 वैरियन्ट देखने को मिलता है जिसमें 64 गीगाबाइट 128 गीगाबाइट की Storage मिलती है जबकी Neo 6 5G में 2 वैरियन्ट देखने को मिलता है जिसमें 128GB 256GB स्टोरेज मिल जाती है Expandable Memory की बात करे तो Naso 50 में up to 256GB जबकी Neo6 5G में नहीं है Operating System की बात करे तो Naso 50 में Android V11 जबकी Neo6 5G में Android V12 देखने को मिलती है Battery Naso 50 में 5000mAh जबकी Neo6 5G में 4700mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते हैं Colors की बात करे तो दोनों फोन में सेम ही दो Colors Option देखने को मिलते है सब Information देखने के बाद बात करे प्राइस की तो Naso 50 में दो Variant देखने को मिलते है जो की 4GB RAM 64GB Storage के साथ 12,999 रूपीज 6GB RAM 128GB Storage के साथ 15,499 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करे Neo6 5G की तो उसमें दो Variant देखने को मिलते है जो की 8GB RAM 128GB Storage के साथ 39,490 रूपीज 12GB RAM 256GB Storage के साथ 39,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme Naso 50 में 7 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Eco Neo 6 5G की तो उसमें 6 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में Neo 6 5G आगे है Main Camera में Neo 6 5G आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में Neo 6 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Oppo A53 2020 है दुसरा Oppo F17 Pro है तीसरा Realme Nano 20 है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M31 Prime है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत बूलना